नमस्कार, बड़ी बात में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ज्योति सांगवान। बड़ी बात में आज हम बात करेंगे हरियाणा की, हरियाणा की सरकार की। पंचकुला हिंसा मामले में एसआईटी ने सरकार को 10 नाम भेजे थे जिन पर देशद्रोह का मामला दर्ज किया जाना था, लेकिन सरकार ने उनमें से 2 नामों पर सहमति नहीं दी। साथ ही 5 नाम वो भी हैं जो कि सरकार के पास पेंडिंग पड़े हैं, जबकि 3 नामों पर सरकार ने सहमति दे दी थी। इसके अलावा बहुत सारे और भी मामले हैं जिसमें छात्र संघ चुनाव की बात कर लें, सरकार ने छात्र संघ चुनाव को लेकर इनसो की सारी मांगे मान ली हैं। रोडवेज कर्मचारी महासंघ की भी 12 में से 8 मांगों को सरकार ने मान लिया है। साथ ही अमित शाह की जींद रैली से पहले जाट समुदाय की मांगे भी सरकार ने मान ली। गेस्ट टीचर्स को भी एक विश्वास जरूर दिया गया एक समय सीमा के बाद, लेकिन ये सब तभी हुआ जब धरना किया गया, जब अलग-अलग तरीकों से सरकार पर दबाव डाला गया। तो पहले रिपोर्ट देख लीजिए कि सरकार, मनोहर सरकार कब कब कदम पीछे खींचती नजर आई, कब कब बैकफुट पर नजर आई। उसके बाद बड़ी बात में बड़ी बहस।
हरियाणा में bjp की सरकार बनते ही मुश्किलें सामने आ खड़ी हुई, लेकिन तब से लेकर अब तक जिस तरीके से हरियाणा सरकार ने हर मुश्किल का सामना किया, उस पर आरक्षण आंदोलन से लेकर राम रहीम केस तक सवाल हर बार उठे, लेकिन कभी हां कभी ना करके सरकार काम चलाती रही। तीन साल से ज्यादा के कार्यकाल में उठाए कदमों के चिन्हों को ढूंढेंगे तो लंबा वक्त लग जाएगा। पिछले दो तीन दिन में लिए गए सरकार के फैसलों पर नजर डालेंगे तो तस्वीर अपने आप साफ हो जाएगी। पंचकुला हिंसा को लेकर आज डीसीपी मनबीर सिंह ने बड़ा बयान दिया है।
पंचकुला में हमने इसमें जितने 10 केसेस दर्ज किए थे, जिसमें से 3 केसेस में गवर्नमेंट की तरफ से हमें सैंक्शन आ गई हमारे, और 2 केसेस ऐसे हैं जिनमें गवर्नमेंट ने डिनाइल आया है गवर्नमेंट की तरफ से।
और बाकी पांच और हैं।
जी, 5 केसेस अभी गवर्नमेंट के पास पेंडिंग है। हमारी लीगल टीम जो है वो अभी देख रही है इस मामले को, उसके बाद जैसा भी हम मिलकर डिसीजन लेंगे।
मतलब सरकार ने क्या सोचकर यहां एसआईटी की सिफारिश को ठुकराया है, ये तो वही बेहतर जानती है। दूसरा बड़ा कदम सरकार ने उठाया है छात्र संघ चुनाव को लेकर। इसमें इनेलो की छात्र इकाई इनसो की सारी बातें सरकार ने मान ली हैं।
और कर्मचारी महासंघ की भी सरकार ने 12 में से 8 मांगे मान ली हैं।
हरियाणा कर्मचारी महासंघ के नेताओं को बातचीत के लिए बुलाया और हमारी जो मांगें थी उनको लागू करने की घोषणा की, जिस पर हमारी आठ मांगों पर सहमति बनी है, जिसमें कैशलेस मेडिकल फैसिलिटी है, जो पहले पाँच पाँच लाख की सीलिंग थी उसको हटा दिया गया और केवल कर्मचारियों के ऊपर थी। अब वो कर्मचारियों और पेंशन पेंशनर्स और उन आश्रितों पर सभी पर लागू की।
जींद रैली से पहले भी हरियाणा सरकार ने जाट आंदोलन के दौरान हुई हिंसा के आरोपियों के केस वापस लिए थे। मतलब जब जब सरकार के सामने परेशानी आकर खड़ी हुई, तब तब सरकार ने कदम पीछे खींचे, जिसके बाद सवाल ये उठने लगे कि क्या सरकार डर गई थी, क्योंकि जिस तरीके से अमित शाह की रैली से पहले केस वापस लिए गए तो विपक्ष के साथ साथ खुद bjp के सांसद ने सवाल खड़े कर दिए। यहां तक कहा गया कि सरकार ने एक समुदाय के आगे घुटने टेक दिए और आज दो मामलों में सरकार ने फिर से कदम पीछे खींच लिए। और तो और पंचकूला हिंसा तक में सरकार कड़ा कदम उठाने से कतराती रही और आज भी वही रवैया नजर आया। तो सवाल यह है कि आखिर सरकार किस बात से डरती है? क्या जींद रैली से कोई संदेश सरकार के अंदर गया है और सरकार किसी को नाराज नहीं करना चाहती है? क्या ये 2019 की तैयारी का हिस्सा है? क्या सही गलत पर भी सरकार संख्या को देखकर फैसले कर रही है? क्योंकि हर चीज के लिए धरना होना और उस धरने के बाद सरकार का झुक जाना कई सवाल खड़े करता है। स्पेशल डेस्क, Khabrain Abhi Tak.
तो बड़ी बात में बड़ी बहस करेंगे, चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या मनोहर सरकार डर जाती है, क्या सरकार तब डर जाती है जब लोग सड़कों पर आ जाते हैं, क्या सरकार तब डर जाती है जब प्रदर्शन करने वालों की संख्या ज्यादा होती है, क्या सरकार तब डर जाती है जब प्रदर्शन करने वालों का वोट बैंक ज्यादा होता है, या मीडिया में मामला आ जाता है, सुर्खियों में मामला आ जाता है, जब सरकार को डिसीजन लेना ही है, जब सरकार को फैसला लेना ही है, मांगे माननी ही है, तो समय रहते क्यों नहीं मानती, उसके लिए धरने प्रदर्शन का इंतजार क्यों करती है। और पंचकुला हिंसा के मामले को भी इस चर्चा में हम जोड़ेंगे, क्योंकि शुरुआती तौर पर लगा था कि सरकार कड़ा एक्शन इस मामले में लेगी कि करीब 40 लोगों की जानें चली जाती है, संपत्ति का नुकसान होता है। उसके बाद जो पंचकुला की डीसीपी ने आज कहा, हमने भी आपको सुनवाया कि देशद्रोह की जो एफआईआर है उनमें से 10 में से केवल 3 पर हरियाणा सरकार मंजूरी देती है। क्या सरकार वहां कड़ा एक्शन लेने के मूड में नहीं है? क्या सरकार डर गई है? चर्चा करेंगे कुछ खास मेहमानों के साथ। रंजीता मेहता हमारे साथ कांग्रेस प्रवक्ता हैं, रविंद्र ढूल इनेलो का पक्ष रखेंगे, इनेलो प्रवक्ता हमारे साथ हैं, कृष्ण ढूल हमारे साथ bjp के प्रवक्ता चर्चा में हैं, राजीव रंजन रॉय वरिष्ठ पत्रकार आप, आप हैं और वरिष्ठ अधिवक्ता, इनसे कानूनी मामला पूरा समझेंगे। गुरिंद्र पाल सिंह जी हमारे साथ इस चर्चा में है। स्वागत है सभी का इस चर्चा में। कृष्ण ढूल जी, आपने रिपोर्ट अभी देखी और सबसे बड़ा सवाल ये, क्या सरकार डर जाती है? जवाब दीजिए।
नहीं ज्योति, ऐसा नहीं है।
जी।
डरने वाली सरकारें कहाँ हैं, किस रूप में हैं, ये सबको पता है।
हम्म।
मनोहर सरकार न्यायपालिका के अधीन और उनके नियम और कानून को मानने वाली सरकार है और हमने जो करके दिखाया है वो हरियाणा के इतिहास में आज तक नहीं हुआ था।
जी। हम्म।
डेरा राम रहीम के जो मुखिया थे वो एक ही बार इससे पहले न्यायपालिका के सामने आए थे और जिस प्रकार से उस वक्त जो माहौल और तनाव हुआ था वो पूरे हरियाणा के लिए इतिहास की, उसमें चंडीगढ़ भी शामिल था।
जी।
ये सारी चीजें इतिहास में दर्ज हैं और हमारी सरकार ने जो कदम उठा करके करके दिखाया है वो वो एक विश्वसनीय कदम था।
हम्म।
और आज डेरा प्रमुख कहाँ है वो निश्चित तौर पर उस
सर, करीब 40 लोगों की जानें चले गई, हिंसा हुई वो अलग है, हरियाणा शर्मसार हुआ वो उससे भी अलग है।
देखिए ज्योति, मैंने कहा निश्चित तौर पर वो दुखद घटना थी, उसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी की तरफ से भी और पूरे हरियाणा प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रदेश में संवेदना व्यक्त की गई।
हम्म।
लेकिन उसकी परिणति क्या हुई ये बहुत बड़ा है कि न्यायपालिका के आदेश का पालन किया गया।
हम्म।
इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था।
किस कीमत पर किया गया और क्या उससे आसान नहीं हो सकता था, वो एक अलग बात हो सकती है, लेकिन क्या संवेदनाएं जाहिर किया जाना काफी है जब देशद्रोह की जो एफआईआर होनी है उनमें गृह विभाग इतना सोचता है कि 10 में से केवल 3 नामों को मंजूरी दी जाती है एफआईआर के लिए।
नहीं, उ, उ,
बोलिए।
ज्योति जी, शायद जिस गंभीरता और जिस सहजता के साथ आपने इस बात को कहा है, हम लोगों ने इस चैनल पर, आपके चैनल पर भी बैठ करके राम रहीम के एपिसोड के बाद कितनी बार चर्चा की थी कि हिंसा ज्यादा हुई, पकड़ा गया अपराधी बहुत ज्यादा ताकतवर था, कम हो सकती थी, ज्यादा हो सकती थी।
हम्म। हम्म।
इस चीज को लेकर हमने बहुत बार डिबेट की है।
हम्म।
और ये विषय इस प्रकार का है कि मैं ये कहूं कि हिंसा बहुत ज्यादा हजारों हजार की जान जा सकती थी, वो भी गलत है।
हम्म।
जो जान कम गई, ज्यादा गई, ये न-,
नहीं सर, नहीं, 40 लोगों की जान गई, सरकार, सरकार की ओर से bjp के प्रवक्ता ये कैसे कह सकते हैं कि हजारों लोगों की जानें जा सकती थी?
जितना
उस वक्त जो धारा 144 को लेकर देखा गया वो अलग बात है, उस पर भी चर्चा नहीं करेंगे सर, लेकिन जितना मामला ये गंभीर था उसके बाद सरकार का जो रुख है कि जो देशद्रोह का मामला दर्ज किया जा रहा है, एफआईआर की जानी है, उसमें आनाकानी क्यों?
किसी भी रूप में कोई भी आनाकानी नहीं की गई है और जांच की प्रक्रिया माननीय न्यायालय के आदेशानुसार अभी भी चल रही है।
हम्म।
जो सबमिशन है वो सरकार की तरफ से हम लोगों ने न्यायपालिका के समकक्ष रख दिया है।
रविंद्र ढोल साहब, कोई आनाकानी नहीं की गई है देशद्रोह की धारा को जोड़ने को लेकर।
देखिए, इस मामले में मैं याचिका करता हूं तो मैं आपको बड़ा स्पष्ट रूप से बता देता हूं कि निश्चित रूप से इसमें कहीं ना कहीं कोताही बरती गई है, एक जगह पर नहीं, कम से कम 20 जगह पर इसी मामले के अंदर।
जी।
आपके यहाँ तो एफआईआर के अंदर हमें पता है कि एफआईआर के अंदर जो है गृह विभाग की इनको कंसेंट चाहिए थी जो है सेडिशन के लिए, चार्जेस लगाने के लिए, लेकिन सरकार ने वो गृह विभाग ने वो कंसेंट दी नहीं, इसके कारण से इनके ऊपर से चार्ज हट गए।
हम्म।
अब मामले सेशन कोर्ट से जाकर के मजिस्ट्रियल कोर्ट में पहुंच गए, जहां पे मैक्सिमम से मैक्सिमम अधिक से अधिक सजा जो है वो केवल सात साल की हो सकती है।
ठीक है।
तो कहाँ उम्र कैद और फांसी की सजा और कहाँ सात साल तक लेकर, क्या ये देश के देश के विरुद्ध साजिश नहीं थी?
बिल्कुल। हम्म।
क्या ये हमारी न्यायपालिका की को सबवर्ट करने के भारत के संविधान के खिलाफ एक साजिश नहीं थी? इस बात का जवाब तो जो है स्पष्ट रूप से सारे देश ने देखा है कि किस प्रकार से जो है पंचकुला के अंदर एक डेरे के द्वारा कथित तौर पर एक हिंसा फैलाने की एक इतने बड़े पैमाने की साजिश की गई।
हम्म। जी।
इनकी एसआईटी इस बात को मानती है, जो एसआईटी हाईकोर्ट की उसके ऊपर अपॉइंट हुई थी, तो अब पिछली तारीख के ऊपर के ऊपर हाईकोर्ट को क्यों इस तरह की कमेंट करनी पड़ी कि आपको पुलिस को, हरियाणा पुलिस को हम लास्ट मौका देते हैं कि आप इसके या तो ढंग से जांच कीजिए वरना हम कुछ और सोचेंगे।
बिल्कुल। हाँ। जी। हम्म।
वो क्यों करना पड़ा? क्योंकि डेरे, सिरसा डेरे में से पैसा वहां से गायब हुआ, पैसा गायब हुआ उसका जवाब ना पुलिस के पास है ना ही प्रशासन के पास में है कि पैसा गायब हुआ तो गया कहाँ, कौन ले गया, किससे रिकवर किया, किसी को कुछ भी जानकारी नहीं है।
बिल्कुल। हाँ। जी।
तो ये डेरा तो वाला मामला तो बड़ा स्पष्ट रूप से दिख रहा है और दिखता दिखता ये मामला तो हम अगली, अगली तारीख के ऊपर हाईकोर्ट में अवश्य उठाएंगे कि गृह गृह विभाग ने क्यों नहीं कंसेंट दी।
हम्म। कृष्ण ढुल जी, ये मामला साफ साफ नजर आ रहा है सर, इतना गंभीर ये मामला था, उसमें गृह विभाग क्या सोचकर चल रहा है फिर?
मैंने ज्योति जी आपको बताया कि किस प्रकार की कहां संलिप्तताएं थी, डेरे को किसका संरक्षण प्राप्त था, डेरे के साथ कौन से विधायक और पूर्व विधायक लोग शामिल थे, किसकी गाड़ियों में लोग आए।
हम्म। सर छोड़िए, फिर विपक्ष कहेगा कि आपके कैबिनेट मंत्री भी वहां जाते थे, फिर विपक्ष ये कहेगा, आप सिर्फ इतना बता दीजिए सर कि होम मिनिस्ट्री को इतनी परेशानी क्यों हो जाती है, गृह विभाग को इतनी परेशानी क्या हो जाती है?
नहीं नहीं, मैं, मैं, मैंने ये नहीं, नहीं गए थे, मना कब किया? हम लोग गए, चुनाव के समय गए, हम लोगों ने अपील की।
क्या वो लोग देशद्रोही नहीं थे? क्या वो लोग देशद्रोही नहीं थे? अगर थे भी और सरकार की मंशा थी सजा दिलवाने की, तो फिर आनाकानी क्यों? इस बात का जवाब नहीं आया।
नहीं ज्योति जी, सजा दिलवाना, हर अपराधी को सजा दिलवाना और अपराध मुक्त हरियाणा बनाना ये मनोहर सरकार का पहला कर्तव्य है।
हम्म।
और अपराधियों की संख्या कहां तक घटी है, ग्राफ कितना गिरा है, अपराध कितने कम हुए हैं, इस विषय पर भी हम लोगों ने चर्चा की।
रंजीता मेहता जी, क्या लगता है, क्या डेरे के मामले में सरकार शुरुआती तौर पर जिस तरह से काफी सख्त नजर आई एक समय सीमा के बाद, अभी जिस तरह का बर्ताव किया जा रहा है, क्या सरकार नरमी बरतने के मूड में?
देखिए, पहले तो इस सरकार को अनुभवहीन सरकार समझा जाता था और आज हालात ये हैं कि साढ़े तीन साल के बाद आज भी मेरे भाई कृष्ण ढुल जी वही दलीलें दे रहे हैं कि हमारी सरकार ने बहुत बचाव कर दिया, हमारी सरकार ने बहुत नुकसान होने से बचा लिए।
नहीं, बचाव ने गिरफ्तार करके दिखाया बहन जी।
ढुल साहब, इतनी देर से आपको सुन रही हूँ, अब आप भी सुनिए। बड़े भाई हैं, बहुत सीनियर हैं, मैं बहुत आपकी इज्जत करती हूँ और मैं सबसे ये मानती हूँ कि भाजपा में सबसे अच्छे प्रवक्ता आप हैं। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि साढ़े तीन साल में तीन बार आप हरियाणा जला देते हैं, क्या इस सरकार के चुनाव के लिए आपको चुना गया था? जहाँ तक बाबा राम रहीम के केस की बात है, सारा जग जानता है कि जो भी एसआईटी गठित हुई है वहाँ से कितने ट्रक भर के पहले सामान बाहर भेज दिया गया, कितने ट्रक राजस्थान के थ्रू नोटों के बाहर गए हैं, ये पूरी रिपोर्ट्स में सब चीज़ें शामिल हैं और बाकायदा बताई गई हैं।
हम्म। हम्म।
और इतना बड़ा कांड होने के बाद, इतना लंबा केस चलाने के बाद, कभी पहले तो आप लोगों की आँख धूल, आंखों में धूल झोंकने के लिए एसआईटी बना देते हैं और उसके बाद टाइम गैप के बाद धीरे धीरे अब लगता है कि क्योंकि अब चुनाव आने वाले हैं और जींद की रैली ने आपको एक बहुत बड़ा झटका दिया है जहां पर आपके आठ ब्लॉक खाली रह जाते हैं और अमित शाह खाली कुर्सियों को भाषण देके चले जाते हैं, तो कहीं ना कहीं वो अंदर का डर सता रहा है कि अगर हम अपने निर्णयों को अब नहीं पलटेंगे तो आने वाला समय जो है वो छुपड़ा हमारा भाजपा हरियाणा से साफ हो चुका है।
बिल्कुल। हाँ। हम्म। हम्म। राजीव रंजन जी, क्या ये डर है जो सरकार को बैकफुट पर लेकर आता है?
नहीं देखिए, डेरा की जहां तक बात है, इसमें डेरा और पॉलिटिकल क्लास, पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में जो अंडरस्टैंडिंग बनती है चुनाव के आसपास, उसका ये लोग फायदा उठाते हैं।
जी।
यह बात भी सही है कि भारतीय जनता पार्टी उनके पास गए थे और उनसे उन्होंने वोट मांगा था और उनके लोगों ने इनके लिए वोट किया भी था।
हाँ।
डेरा मामले का जो जब वायलेंस को जो बिल्डअप हो रहा था, तो जिस प्रकार से उसको इन्होंने मैनेज किया था, उसमें काफ़ी लैप्सेस हुए थे।
बिल्कुल।
सरकार काफ़ी सॉफ्ट शुरू में था, ऐसा लग रहा था कि सरकार किसी भी तरह चाहती है कि मामला टल जाए, लेकिन जब वो इंसिडेंट होने के बाद जब भयावह उसकी रूप सामने आई, उस समय फिर सरकार एक्सपोज हो गई।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं इसे एक बड़ा स्ट्रांग मैसेज गया कि सरकार शायद बड़ी स्ट्रांगली इसको हैंडल नहीं करना चाहती थी।
जी।
वो उसका परिणाम यह हुआ कि 40 यहाँ इतने लोग मारे गए, 30-31 लोग मारे गए पंचकुला में।
हम्म।
इतने लोगों का मारा जाना ही अपने आप में एक बहुत बड़ा सबूत है कि आपका फेलियर हुआ।
हम्म।
क्योंकि किसी भी वायलेंस को, किसी भी मॉब को कंट्रोल करने और उसको मारने की इजाज़त आपको नहीं देती है।
हम्म।
और मारा भी इस प्रकार से गया कि उनको सर में गोली मारा गया, छाती में गोली मारा गया, आप पैर में उसको गोली मार करके डिस्पर्स कर सकते थे, लेकिन उनको जान से मारा गया और सारे लोग बेचारे स्पॉट पे मारे गए।
हम्म। जी। हाँ।
तो ये सरकार की बहुत बड़ी फेलियर थी।
हम्म।
उसके बाद वायलेंस भी हुआ, उसको भी सरकार रोक नहीं पाई। तो मुझे लगता है क्या कि डेरा और पॉलिटिकल क्लास के बीच जो नेक्सस है उसकी वजह से ये प्रॉब्लम बार बार आ जाती है।
कृष्ण ढुल जी, ढुल साहब, सवाल ये इसलिए भी बनता है कि शुरुआत में कैबिनेट मंत्री रामविलास शर्मा ये कहते हैं कि धारा 144 तो डेरा प्रेमियों के लिए ही नहीं है। उस वक्त ये सवाल उठा क्या मनोहर सरकार डर गई है? इस वक्त एक बार फिर से ये सवाल उठता है क्या सरकार डर गई है और डर के मारे सरकार नरम पड़ जाएगी इस मामले में?
ज्योति जी, मैंने ये कहा कि जिस प्रकार से डेरे के प्रमुख को जितना ताकतवर इससे पहले की सरकारों ने माना था, कम से कम भारतीय
हम्म।
सारी सारी कैबिनेट
जनता पार्टी ने नहीं। सुनिए बहन जी, अब आप, आप ही अपने शब्दों को रोक लीजिए। आप बोले तो मैं नहीं बोला था। मैंने कहा आपके कांग्रेस के विधायक की वहां कमांडो लगे हुए थे, आपकी सरकार ने उन लोगों को फैसिलिटी प्रदान की थी, आप लोगों ने कांग्रेस के राज में जो चीज की वो सबको पता है। हमने कम से कम उस डेरा प्रमुख को अपराधी घोषित करने के उपरांत उसको सजा दी, उसको डेरे से निकाल करके लेकर के आए और उसके अंदर
नहीं सर, वो वो क्या किया गया था कि धारा 144 आप लोग ये कहने की हिम्मत नहीं रखते कि जब तक मामला अदालत में नहीं जाता। रविंद्र ढुल जी भी हमारे साथ हैं जिनकी ओर से याचिका इस मामले में लगाई गई थी।
नहीं, एक मिनट ज्योति, मैं इसमें एक लाइन ऐड कहना चाहती हूँ।
आऊँगी मैं आपके पास आऊँगी, लेकिन उस वक्त भी ये सवाल उठा क्या सरकार डर गई? अब एक बार फिर से ये सवाल उठ रहा है, कांग्रेस ने क्या किया, इनेलो ने क्या किया? सर ये तो विषय ही नहीं है खासतौर पर इस मामले में।
ज्योति जी, अगर सरकार डरती तो कम से कम आज डेरा प्रमुख वहाँ नहीं होते जहाँ हैं।
हम्म
ये इस बात का सबसे बड़ा सबूत है कि मनोहर सरकार बिना डर के काम कर रही है।
हम्म।
और एक और जिस चीज
ज्योति जी, अगर वो सलाखों के पीछे हैं तो वो हाई कोर्ट के डिसीजन की वजह से पीछे हैं।
तो आपकी सरकार भी तो दस
नहीं,
आपकी
साल रही
पंचकुला सीबी
सरकार,
है बहन जी, आप भूल
पंचकुला सीबीआई।
आपके आपकी मंत्री जी ने पहले धारा 144 लगाकर फिर ये कहा कि श्रद्धालुओं पे
जाते हैं, आप इस चीज को भूल जाते हैं।
नहीं सर देखिए रविंद्र ढुल जी,
लागू नहीं होती, आप एक लाख लोग इकट्ठा होने देते
देखिए,
जो फैसला अदालत सुनाएगी उस पर सरकार क्रेडिट ले लेगी,
हैं, आप डर के मारे लोग,
नहीं नहीं,
लेकिन जिस कानून व्यवस्था को बनाकर रखने का काम ही सरकार का है, ज़िम्मेदारी ही सरकार
जिस
उसमें
की है, वहाँ फेल होगी
और
सरकार फेल हुई,
तो
आंकड़ा बहुत बड़ा था,
जिस
वहाँ फेल होगी तो सरकार
उसमें सरकार फेल
जिनकी
नहीं मानेगी,
हुई।
मौत हुई है वो आंकड़ा बहुत बड़ा था।
वहाँ फेल होगी तो सरकार साधुवाद देगी खुद को कि हज़ारों की जान जा सकती थी, चालीस ही जान गई है।
लोग जो थे अपने वो चालीस जाने से ज्यादा जाने गई है ज्योति जी, कोई
रविंद्र ढुल जी,
जी।
बहुत ही वो लोग ऐसे थे जो इंजर्ड हुए गोलियों से, लोग उनको कंधों पे उठा के ले गए, वो उनको यहाँ नहीं छोड़ के गए।
जिस जिस न्यायपालिका के सामने एक पेशी के दौरान,
रविंद्र ढुल जी बोलिए, आएँगे।
देखिए, मैं बिल्कुल स्पष्ट रूप से मैं अब आपको बता दूँ कि क्यों ये मामले में सख्त कार्रवाई हुई है।
हम्म
इसके लिए भाजपा कुछ भी कुछ भी कह ले, सरकार कुछ भी कह ले, लेकिन निष्पक्ष रूप से मैं आपको स्पष्ट रूप से बताता हूँ कि कोर्ट ने ये कहा कि सरकार को कि आपने पॉलिटिकल सरेंडर किया है, और कोर्ट ने ये कहा कि कोई भी नेता फोर्थ फ्लोर का भी नाम लिया, आपको स्पष्ट बताता हूँ, चौथे फ्लोर पे माननीय मुख्यमंत्री का दफ्तर है, उन्होंने कहा कि फोर्थ फ्लोर से लेकर के नीचे तक जितने भी अधिकारी होंगे
हाँ। हाँ।
कौन से कोर्ट का निर्णय था एक बार रविंद्र भाई?
जिनका माननीय हाईकोर्ट का बता रहा हूँ, सुनो, हाँ, उसमें माननीय हाईकोर्ट ने कहा कि चौथे फ्लोर से लेकर के नीचे तक कोई भी अधिकारी हो,
ये ठीक,
हम्म
कोई भी नेता हो, किसी भी राजनीतिक दल का हो, किसी भी सरकार का हो, हम उसे बख्शेंगे नहीं यदि पंचकुला में कोई भी कोताही बरती गई।
हम्म
ठीक है। उसके बाद में माननीय हाईकोर्ट ने क्या कहा, माननीय हाईकोर्ट ने कहा कि जिस भीड़ को आपने यहाँ पर इकट्ठा होने दिया, मैं आपको बता दूँ कि आज जो है हमारे पास में 345 नंबर एफआईआर की पूरी चार्जशीट है। चार्जशीट के अनुसार पुलिस के पास में बाकायदा इंटरसेप्ट थे कि लोगों को साजिश के तहत पंचकुला भेजा जा रहा है, बावजूद उसके पुलिस के द्वारा उसको रोका नहीं गया।
जी
तो हाई कोर्ट ने क्या कहा कि इन सबको इकट्ठा करके बाहर निकालो।
हम्म
हाई कोर्ट की डायरेक्शन के बाद में जो है सरकार ने उनको निकालना बाहर शुरू किया। तो जितनी भी कार्रवाई हुई है, यदि हाई कोर्ट बीच में नहीं होती, ये भी मैं आपको माननीय हाई कोर्ट का, ये भी मैं आपको बताता हूँ, माननीय हाई कोर्ट की फुल बेंच ने 6 फरवरी को कहा कि ये भगवान ही इस हरियाणा का रखवाला था यदि हाई कोर्ट बीच में ना आती।
बिल्कुल, ये अदालत के रास्ते से जाकर हुई, ये अदालत के रास्ते से जाकर, जी हम्म बिल्कुल
बिल्डिंगों की बिल्डिंगें जल गई, बैंक जल गए,
ये हाई कोर्ट की कमेंट है माननीय
हम्म
जो चौक तोड़ दिए गए, ओबी वैन तोड़ दी गई, इससे ज्यादा क्या नुकसान कर सकते थे?
जज साहब की। मैं तो इससे इससे अधिक कुछ नहीं कह सकता।
ठीक है, गुरिंदरपाल सिंह जी पहला कमेंट कीजिए कानूनी पक्ष को लेकर।
दो बातें कहूँगा। सबसे पहले मैं जिसे हमारी भाषा में बोलते हैं कैविएट फाइल करना चाहता हूँ, क्योंकि आप डेरा सच्चा सौदा की बात कर रहे हैं, मैं सिरसा से ताल्लुक़ रखता हूँ और एक छत्रपति जी जो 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 इस पत्रकार थे, जो इसके शिकार हुए इस डेरा के, वो मेरे बहुत क्लोज मित्र थे, बहुत नज़दीकी थे और प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मैं उनके इस आंदोलन, उनके इस केस के साथ जुड़ा भी रहा हूँ।
पत्रकार जी, हम्म ठीक है
हालाँकि प्रत्यक्ष इतना नहीं था जितना अप्रत्यक्ष रूप से, तो वो एक एस्पेक्ट है।
हम्म
तो इसलिए मैं पहले कैविएट फाइल करना चाहता हूँ। मैं जब बात करूंगा तो उसमें कई बार होता है कि बायस्ड ओपिनियन होती है, वो पॉलिटिकल एंगल की बात है, लीगल एंगल पे भी आऊँगा।
जी।
सबसे पहली बात तो मैं ये टिप्पणी करना चाहूँगा कि ये जो सरकार एक दूसरे पे की, लोक दल वालों को भी उन्होंने वोट दिया, कांग्रेस को भी उन्होंने वोट दिया, bjp को भी वोट दिया, कोई भी जो लॉबी होती है ना, वो अपना राजनीतिक, वो अपना अपने आप को ऊंचा रखने के लिए राजनीतिक तौर पे अपनी कीमत डलवाती है और बनाती है।
हाँ। ठीक है। हम्म।
ये देश की जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो देश की सत्ता संभालती हैं, लोगों के पास जाती हैं और सत्ता संभालती हैं, और उनके वो जिस दिन सत्ता में आती हैं उस दिन ना एक ओथ ली जाती है और उस ओथ के मुताबिक उन्होंने उनके कुछ संवैधानिक दायित्व हैं, उन्होंने कानून अनुसार काम करना होता है।
हम्म। ठीक है, ठीक है। हाँ। हम्म।
यहां
अभी अभी bjp सरकार का दायित्व क्या है कि देशद्रोह के जो मामले दर्ज होने हैं उनमें सरकार मंजूरी देने में भी आनाकानी करेगी?
वही मैं बिल्कुल मैं वहीं आ रहा हूं।
हाँ।
जब ये संवैधानिक दायित्व है तो ये ठीक है, वोट लेने के लिए आप उनके दरबार पे गए, लेकिन ये ऐसा मैंने पहली बार देखा है कि मंत्रिमंडल, ये मौजूदा मंत्रिमंडल शपथ लेने के बाद पूरा मंत्री का मंत्रिमंडल वहां पे मौजूद था।
जी। हम्म हम्म।
तीसरे दिन आप लोगों ने भी दिखाया और हमने अखबारों में भी पढ़ा और हमें वैसे भी पर्सनल नॉलेज भी थी। तो यदि सरकार एक डेरे को के प्रति अपना ऋण उतारने के मूड में रहेगी तो कुछ ना कुछ गलतियां रहेंगी।
ठीक है, bjp का पक्ष अभी, bjp का पक्ष, ढुल साहब थोड़ा जल्दी फिर, जल्दी।
मैं मैं अपनी लीगल बात कह दूं एक उससे पहले एकदम, तो सरकार ने अपने तरीके से इस तरह का काम है कि उनकी यदि संवैधानिक जिम्मेवारी है वो निभाने की बनाए वोट की राजनीति जो है ना, जब वो हावी होती है तो संविधान सेकेंडरी हो जाता है।
हम्म। कृष्ण ढुल जी, संविधान सेकेंडरी हो जाता है, बेहद शर्मनाक है फिर कि 2019 करीब है, आप लोगों की जो फैसले आप लोगों के होने चाहिए वो उसको प्रभावित कर रहा है।
देखिए ज्योति, जो लोग राजनीति को समझते हैं और राजनीतिक पार्टी से इत्तेफाक रखता हूं और उसके प्रवक्ता के नाते मैं कहता हूं कि वोट मांगना हमारा अधिकार है, हम वोट मांगने गए और पूर्व के और भी सरकारें या राजनीतिक पार्टियां रही, वो भी गई, वो भी जाती रही।
हम्म। ठीक है। हम्म।
और आपका ये मानना है कि हम लोग आज किसी प्रकार से डर के ये बात कह रहे हैं या पार्टी या सरकार जो है वो डरी हुई है डेरे से।
हम्म।
मैं ये कहना चाहता हूं कि ये किस प्रकार की राजनीतिक समीक्षा हो रही है कि जिस डेरा प्रमुख को भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने सलाखों के भीतर पहुंचा दिया हो, क्या वो
हम्म।
ज्योति जी एक मिनट काउंटर लीजिएगा।
भारतीय जनता पार्टी को, एक मिनट मेरी बात पूरी होने दीजिए ज्योति जी, ज्योति जी मेरी, ज्योति जी, ज्योति जी, ज्योति जी, ज्योति जी, मैं, मैं,
क्या अदालत की कार्रवाई को और सरकार की कार्रवाई को मिक्स किया जाएगा यहाँ पर? क्या मिलाकर चलेंगे? अदालत जो फैसला सुनाएगी उस पर मनोहर सरकार क्रेडिट लेगी क्या सर?
ज्योति जी इसमें एक
अदालत के बाहर की क्या तस्वीर रही?
ज्योति जी मेरी बात पूरी होने दीजिए।
सर सुनिए, सर मैं आपसे ही बात कर रही हूं सर, बात पूरी कीजिएगा
सर्वोच्च न्यायालय के फैसलों को इस पार्टी, राजनीतिक पार्टियों की सरकारों ने दरकिनार करके रखा हुआ है। वो मैं, मैं बता रहा
सर, उस पर भी आएंगे, सबका साथ
ज्योति
हूं, सर्वोच्च
सबका विकास की बात करेंगे,
ज्योति जी
न्यायालय के फैसले, ये
सबका साथ सबका विकास की
ज्योति जी यहाँ
माननीय न्यायालय
बात करेंगे,
पे एक चीज ऐड
हाईकोर्ट
सुप्रीम कोर्ट का फैसला
करना
का फैसला नहीं।
है
चाहूंगी, यहाँ पे एक चीज
ज्योति सुनिए,
जी।
ऐड करना चाहूंगी ना, ना केवल
देखिए मुझे, मुझे बोलने का मौका दें,
आएंगे, आएंगे ढोल साहब, एक बार फिर से आएंगे।
ज्योति जी,
रंजिता जी बोलिए,
नहीं पूरी होने दीजिए मेरी बात
ज्योति जी, ज्योति जी,
रंजिता जी आप बोलिए, आएंगे, बात
को।
ज्योति जी, ना केवल पूरा मंत्रिमंडल चुनाव के बाद उनका धन्यवाद करने गया, बल्कि जिस हफ्ते में ये पेशी हुई है और इनकी गिरफ्तारी हुई है उसके
पूरी कीजिएगा। हम्म।
दो दिन
दो, उससे दो दिन पहले जो थे अनिल विज साहब जो हैं वहां पे
रामविलास शर्मा,
अच्छा एक
पचास लाख रुपया डोनेट करके आते हैं।
रामविलास शर्मा।
हम्म।
रामविलास शर्मा नहीं जी, अनिल विज जी,
जी अनिल विज
अनिल भी
रामविलास ने भी किया
अनिल विज जी पचास लाख,
जी,
दोनों।
सुनिए,
उनकी तस्वीरें सामने
रामविलास शर्मा तो दे के आए हैं, उसके
देख
आई थी, उनकी तस्वीरें सामने आई
अलावा अनिल विज जी दे के आए हैं
अब, अब
रामविलास शर्मा की, अनिल विज भी खेलों को लेकर।
उनके लिए पंचकुला के अंदर जनरल हॉस्पिटल में
अनिल विज जी भी गए,
बिल्कुल।
25 लाख की मशीन लेना महँगी है
रामविलास जी भी गए।
उस उस उ, उस डेरे के अंदर बहन जी शायद आपको ध्यान नहीं हो, आपके मुख्यमंत्री जी से लेकर के आपके सभी केंद्रीय मंत्री जी,
और वहाँ पे 50 लाख देने को तैयार थे। हमारे मुख्यमंत्री आज तक डेरे में
देखिए।
और अब सुन जाइए,
नहीं गए। मैं इस चीज को अभी कंडेम करती हूँ। आप एक भी प्रूफ दिखा दीजिए।
आप तो हर चीजों को कंडेम करते रहते हो, on record बात कर रहा हूं, on air बात कर रहा हूं।
CM, CM, ex CM Bhupinder Singh Hooda आज तक डेरे में माथा टेकने नहीं गए हैं।
हम्म।
मैं ऑन रिकॉर्ड ऑन एयर इस बात को कह रही हूँ।
आप चल अच्छा, अब
और आपका पूरा मंत्रिमंडल वहां पे शीश झुका कर आया था चुनाव के बाद,
हम्म।
मैं चलिए कोई बात, हम
क्योंकि आप धन्यवाद करने गए थे जो उन्होंने आपको एक दिन पहले समर्थन दिया था।
हम्म।
अगर, अगर धन्यवाद की किसी चीज का धन्यवाद करना, किसी चीज का अभिवादन करना गलत है तो हम इस बात को नहीं मानते।
ठीक है, चर्चा में आगे बढ़ेंगे। ढुल साहब, ढुल साहब, ऐसे ऐसे जवाब पूरे करेंगे तो समय बहुत लगेगा।
ये नमक हरामी आपकी पार्टी आपकी सरकार कर सकती होगी।
सर थोड़े छोटे जवाब दीजिए। राजीव रंजन जी,
हमने,
जी जी।
नमक
उन्होंने हमें वोट दिया,
bjp, bjp,
हरामी और नमक
हमने उनका धन्यवाद
ओ
हलाली कौन किस पार्टी के लिए कर रहा है
किया, इसमें कोई बात नहीं।
थोड़ा
प्रत्येक जनता का भी
आप बखूबी से जानते हैं।
छोटी जवाब दे भाई।
धन्यवाद करना पड़ता है।
आपको, आपको अपना आने वाला कल दिखना शुरू हो गया है,
हम डेरा प्रमुख के नाते नहीं, जनता के नाते गए थे।
देखिए
आप लोग जनता के
तो आप क्यों
आपका काल
नाते गए थे।
चिंता कर रहे हो?
चक्र शुरू हो गया है।
रंजीता मैडम रुकिए एक बार के लिए, रुकिए आप।
आप क्यों चिंता कर रहे हो रंजीता जी?
जब फैसला अदालत का आ गया, जब सजा सुना दी गई, जब फैसला अदालत का आ गया, सजा सुना दी गई, उसके बाद भी bjp और bjp के, सुनिए ढुल साहब, सुनिए, सुना कीजिए।
आने वाला कल हमारे लिए और आपके लिए बराबर है। आप कौन सा जीत के रथ पर सवार हो अभी से पहले? आप तो नेता प्रतिपक्ष भी नहीं हो। नहीं मैं नहीं नहीं मैं सुन रहा हूं बहन जी, मुझे
हरियाणा के कैबिनेट मंत्री अनिल विज जो कहते हैं कि डेरे से कोई परेशानी नहीं, वो आस्था का केंद्र है, डेरे से परेशानी नहीं bjp को, ये पहले से साफ है। अब जब देशद्रोह की बात होती है तो bjp का जो स्टैंड है वो कहीं ना कहीं सवाल खड़े करता है, संशय की स्थिति क्रिएट करता है। राजीव रंजन जी।
जी, इसमें देखिए डेरा की जहां तक बात है, देखिए इसको हमें दो भागों में रखना चाहिए। एक तो है कि आप डेरा से वोट लीजिए, बिल्कुल सही है, लेकिन जब कोई आदमी एक्यूज्ड हो जाता है, जब उसको सजा सुनाई जाती है, तो फिर उस सजा को सुनाने के दरमियान या बाद में कोई भी वायलेंस ना हो, ये फिर सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
हम्म। जी। हाँ।
ये पंचकुला में जो हुआ सरकार की फेलियर हुई, मैं मानता हूं कि लार्ज स्केल पे कहीं ना कहीं हुई, सरकार की बात माननी चाहिए कि नहीं होना चाहिए था, हो गया, हम आगे से इसका ध्यान में रखेंगे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वैसा होता नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। जी।
जहां तक दे-, देशद्रोह की मुकदमा है, ये भी देखिए देश में एक मजाक बन गया है।
हाँ।
देशद्रोह की मुकदमा को हम इतनी कैजुअली लेते हैं, आदमी पे देशद्रोह का मुकदमा डायर, मैं कई लोगों को जानता हूं जिस पे देशद्रोह की मुकदमा चलाने की सरकार ने आज तक इजाज़त नहीं दी, एफ I R lodge नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
जहां इससे क्या होता है, कई दे-, स्टेट में देखिए हार्दिक पटेल पे देशद्रोह की मुकदमा हुआ, उनको सिक्स मंथ्स के लिए राजस्थान गुजरात से बाहर कर दिया गया, लेकिन सरकार की मंशा स्पष्ट नहीं हो पाती है, क्योंकि उनको कहीं ना कहीं डर लगता है कि फिर ये हमारा जो वोट है मेरे हाथ से खिसक जाएगा।
हम्म। ठीक है।
देखिए शॉर्ट टर्म में आपको नुकसान हो सकता है, लॉन्ग टर्म में इसको राष्ट्र को, समाज को ज़्यादा नुकसान है कि नॉन स्टेट प्लेयर्स को अगर आप ये मैसेज देते हैं कि स्टेट सॉफ्ट बनते जा रहा है, तो वो आगे चल करके बहुत ही स्ट्रांग होगा और आपके लिए चैलेंजेस
नुकसान होगा, बिल्कुल। हम्म। बहुत अच्छी बात नहीं है। गुरिंदरपाल सिंह जी,
ज्योति
क्रिएट करेगा,
धारा जो देशद्रोह की धारा अगर जुड़ती है, जो मामले जुड़ते हैं, तो कितना प्रभावित होगा और ना जुड़ने पर?
जी, मैं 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 उस उस उसके साथ मैं ढुल साहब ने जो बात कही है उसको भी थोड़ा जिक्र करना चाहूंगा।
जी।
आप वोट लेने जाएं, ये आपका अधिकार है, कोई डेरा चले जो उनका अधिकार है, संविधान अधिकार देता है।
हम्म। ठीक है।
कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
लेकिन एक व्यक्ति जो रेप जैसे गंभीर अपराध का अपराधी ही नहीं, उसको चार्जशीट किया गया और उस पर ट्रायल चल रही है।
हम्म।
वन, जिसके खिलाफ मर्डर के केसेस चल रहे हैं, पूरा
जी।
नपुंसक बनाने कैसे चल रहे हैं?
मंत्रिमंडल उसके सामने माथा टेके, तो आप क्या सजा वो देना चाहते हैं कि यदि किसी व्यक्ति के पास 400 वोट है और वो कितना ही बड़ी अपराधी हो, सत्ता उसके सामने समर्पण करने के लिए तैयार है, वो सत्ता चाहे किसी की भी हो, मैं नाम नहीं लेना चाहता, आपकी तो आज के दिन सामने आ चुकी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब आता हूं मैं राष्ट्रद्रोह के केस पे।
हम्म।
मैं एक इस तरह का वकील हूं जो राष्ट्रद्रोह का केस लगाने के, इतनी जल्दी लगाने के ही हक में नहीं हूं, लेकिन यदि आपने एक बार राष्ट्रद्रोह का केस लगा दिया, आपने कहा कि ये राष्ट्रद्रोह की धारा में आता, मेरा मानना है कि ऐसे केसेस राष्ट्रद्रोह की धारा में आते ही नहीं है, क्योंकि ये कॉलोनियल लेगेसी है जो हम लेके चल रहे हैं।
हम्म। ठीक है।
ये हम आज तो इस आंदोलन में तो हम इसको जस्टिफाई करते हैं, कल को ये किसी भी जो नॉर्मल जो लोगों की मांगों का आंदोलन है उस पर लगाएंगे, जैसे हार्दिक पटेल पे लगाया या और किसी लोगों पे लगाया जाता है, ये जाटों पे भी लगा देंगे और सैनियों पे भी लगा देंगे कल को, ये कुछ भी कर सकते हैं इस तरह की यदि हम इसको इसकी परमिशन दे दे तो।
हम्म।
लेकिन यदि एक बार ये लगाया गया है और सरकार ने सोचा है कि राष्ट्रद्रोह की धारा में आता है, तो let the court decide, court को फैसला करने दीजिए, कोर्ट कह देगी नहीं बनता है, सेशन कोर्ट कह देगी और केस खत्म हो जाएगा।
हम्म। ठीक है। जब पुलिस से सवाल खड़े करने लग जाए, जब डीसीपी खुद कहने लग जाए, गृह विभाग पर सवाल उठने लग जाए, तो सरकार से सवाल पूछने, पूछने भी लाजमी हो जाते हैं। रविंद्र ढुल जी, जाट जो आरक्षण आंदोलन रहा उसमें भी इसी तरह की चीजें देखने को मिली कि सरकार कार्रवाई करती है एक समय सीमा के बाद, उसके बाद सरकार खुद से ये कहती है बैठक के बाद कि मुकदमे वापस ले लिए जाएंगे।
निश्चित रूप से ये जो चीज़ है, बिल्कुल मैं गुरविंदर जी की बात से सहमत हूँ कि नॉन स्टेट और राजीव रंजन जी ने जो कहा नॉन स्टेट प्लेयर, यदि हम ऐसे व्यक्तियों को, कोई भी व्यक्ति होगा जिसको हम हावी होने देंगे सरकार के ऊपर, तो लोगों के अंदर ये संदेश जाता है कि आप जो है जबरदस्ती करके कोई भी बात मनवा लेते हो।
हाँ।
तो इन चीज़ों से सरकारों को, कोई भी सरकार हो, उसको समझना चाहिए कि जो है इनको किस प्रकार से कंट्रोल किया जाए।
हम्म।
लेकिन समस्या कहाँ पर आती है कि समस्या कहीं ना कहीं जो आंदोलन रहते हैं, कोई भी आंदोलन है उसको इंस्टिगेट भी कहीं ना कहीं गवर्नमेंट एंगल पे किया जाता है।
जी।
जैसे मैंने बताया जाट आरक्षण आंदोलन तो सबके सामने है कि किस किस व्यक्ति के कारण कौन कौन से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, कौन से एमएलए उस समय पे मौके पे मौजूद भी थे जिन्होंने भड़काऊ बातें भी कही।
हम्म।
इंस्टिगेट हुआ, समाज भड़का, समाज के भड़कने के कारण कुछ ऐसा हुआ जो कि नहीं होना चाहिए था, उसकी सब निंदा करते हैं।
ठीक है।
लेकिन उसको संभालने का तरीका सरकार का कुछ पता ही नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
सरकार ने जब सरकार को ने 21 फरवरी 2016 को कह दिया था कि हम ये कार्य करेंगे, बार बार धरने प्रदर्शन हो रहे हैं, धरने प्रदर्शन हो रहे हैं, जाकर के दो साल के बाद में आप उसको वापस लेना शुरू करते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
सिमिलरली जो आपका डेरे वाला मामला है, जब आपके पास में सत्रह सत्रह अगस्त से इंटरसेप्शन लगातार हरियाणा पुलिस के पास में है और 24 अगस्त को माननीय हाईकोर्ट के अंदर जो है चावला साहब ने, एडीजीपी हरियाणा ने माना कि हमारे पास में क्लियर इंटरसेप्शन है कि साजिश के तहत लोगों को पंचकुला भेजा जा रहा है।
हम्म। हाँ। हम्म।
साजिश के तहत जब लोगों को पंचकुला भेजा जा रहा है, वहां पर हरियाणा के कैबिनेट मिनिस्टर का यह कहना कि इन लोगों के ऊपर 144 लागू नहीं होती। और फिर आप एक गलत 144 धारा लगाते हैं, उसके अंदर पा, पाँच से अधिक लोगों का पंचकुला में जो है इकट्ठा होना ही प्रोहिबिटेड नहीं है।
हम्म वो क्लैरिकल मिस्टेक जी।
ऐसा कार्य उसको आप फिर क्लरिकल मिस्टेक कहते हैं और उसके बाद में उस मिस्टेक को ये कह करके जस्टिफाई करते हैं, अरे हमने तो ये जानबूझ करके किया था ताकि लोगों को पंचकुला में इकट्ठा किया जा सके।
हम्म ठीक है ठीक है।
तो ये जो जितना भी जो सिस्टम चल रहा है, मैं कतई इस बात में मुझे कहने में गुरेज नहीं है कि सरकार के पास में ना कोई विजन है ना ही कोई डायरेक्शन है।
ठीक है ठीक है। कृष्ण ढोल जी, ना विजन है और ना ही डायरेक्शन है, और साथ ही जाट समुदाय को लेकर भी चर्चा कर लीजिएगा, जिस तरह से मुकदमे वापस लिए जाने की बातें हैं, प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी है, फिर क्यों ना पूछा जाए कि क्या सरकार डर गई है?
मुझे अभी तक इस डिबेट का विषय समझ नहीं आ रहा है।
हम्म।
क्या सरकार डर गई है? एक बात।
सर मैं मैं आपको अगर आपने विषय पूछा तो मैं ही बता पाऊँगी, मैं ही बता पाऊँगी, दर्शकों को भी समझ में आ रहा होगा।
ए, नहीं नहीं अब सुन नहीं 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 मैं मैं, मैं, मैं उसी उसको थोड़ा सा खोल रहा हूं मेरी समझ से।
बताइए।
आपने कहा कि क्या सरकार डर गई है, एक बात।
हम्म
गुरिंदर जी ने कहा कि उनके ऊपर राजद्रोह बनता ही नहीं था जो लगा दिया।
हम्म।
ये नहीं कहा मैंने, मेरा कहना ये नहीं है, मैं राजद्रोह की धारा
कानून की धारा ये कहती है जी,
सर गुरिंदर पाल सिंह जी जो कहते हैं आपको आपत्ति हो सकती है।
का दुरुपयोग करने के खिलाफ हूं, लेकिन यदि आपने एक बार लगा दिया है।
सर सुनिए एक बार के लिए, गुरिंदर पाल सिंह जी आप भी सुनिए, आपको विषय समझ में नहीं आया, वो कोई पैनलिस्ट जो कहता है वो बात समझ में नहीं आई होगी,
तो let court decide.
मैं ये कहना
लेकिन विषय में एक बार बता दूं क्योंकि दिक्कत परेशानी हो जाएगी अगर दर्शकों को भी विषय समझ में नहीं आया तो परेशानी ज्यादा हो जाएगी। विषय विषय ये है सर, क्या सरकार सरकार जिस तरह का एक्शन लेने चलती है उसमें क्यों डिफरेंस आ जाता है, बैकफुट पर सरकार क्यों आ जाती है, ये दो मामलों को लेकर।
दर्शक समझ रहे हैं ज्योति जी, एक मिनट, अब मैं बताऊं,
बाकी जितने मा, मामलों को आप धरना प्रदर्शन अनशन किए जाने के बाद मांगे मान लेते हैं, वहां सरकार बैकफुट पर आ जाती है, तो क्या सरकार डर जाती है? हमने तमाम चीजों को क्लब किया है।
सरकार कभी डरती नहीं है।
हम्म
और मैंने कहा कि लोगों की भावनाओं को न्यायिक
आ रही रंजिता जी।
एक शेर, एक शेर आया है याद उस जमाने में वो कर लीजिए ना जी ना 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 ना, कभी सम्मेलन नहीं है आपके ऊपर अभी भी शेर एक अभी अभी खुद ही लिखा है, अभी खुद ही लिखा है।
प्रक्रिया के अनुकूल। अब सुन जाइए बहन जी, शेर और शायरी का दौर नहीं है, किसी कवि सम्मेलन में चले जाना, वहां शेर क्या लेना। नहीं, अच्छा देखिए गलत बात है, अगर आप ऐसे बोलेंगे तो मैं भी बोलना शुरू कर दूंगा, फिर डिबेट कहां जाएगी। आप शेर बोलेंगे मैं शेर नहीं।
मैंने तो उंगली खड़ी की है,
सुनिए मेरी बात,
देखिए
आप उंगली से डर रहे हैं,
नहीं अरे सुनिए,
प्रासंगिक होगा ढोल साहब, प्रासंगिक होगा तो सुन लेंगे,
मैं तो उंगली खड़ी कर रही हूँ, उंगली से डर रहे हैं।
मैंने ये कहा, मैंने ये कहा आपको कि सरकार डरने की कोई बात नहीं, और किस प्रकार से आप सरकार को डरने की बात करें, दो अलग अलग चीजें कॉन्ट्राडिक्टरी हो रही है।
प्रासंगिक हुआ तो सुनाएंगे रंजिता जी पैनल पर। जी ढोल साहब, ढोल साहब, ढोल साहब, नहीं कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं है।
नहीं ज्योति जी, नहीं ज्योति जी, आप, मैं कह रहा हूं ना मेरी बात, मैं, मैं अगर आप सुनेंगे तो समझ जाएंगे आप भी।
आप ये कैसे कह सकते हैं कि विषय समझ में नहीं आया, विषय समझ में नहीं आया? जी बताइए, बताइए फिर जल्दी।
एक बात, एक बात तो ये कि हम लोग वहां डेरे से समर्थन मांगने गए, फिर हमने उनको जाकर के धन्यवाद किया तो सरकार ने आपके अनुसार घुटने टेक दिए।
ठीक है। हम्म
तीसरी बात, जब हमने उनको गिरफ्तार कर लिया तो अब सरकार डरी हुई है। अरे भाई, जनता जनार्दन समझती है कि जब हमने डेरा प्रमुख को गिरफ्तार कर लिया है तो इसका मतलब पूरा डेरा के समर्थक हमारे से नाराज है, है ना, तो वो हमारे को तो वोट देंगे नहीं।
हम्म हम्म सर देखिए, आप आप जो आप जो बोल रहे हैं उसमें खुद ही विरोधाभास है सर।
फिर आप कह रहे हो कि सरकार डरी हुई है। अरे डेरा प्रमुख को अंदर कर देना इतनी बड़ी बात है, और फिर आप कह रहे हो कि सरकार डरी हुई है।
कृष्ण ढोल जी आप जो बोल रहे हैं वो भी पूरा कॉन्ट्राडिक्टरी है, पूरा कॉन्ट्राडिक्टरी है सर। किस कीमत पे डेरा प्रमुख को जेल भेजा गया उसमें भी साधुवाद ले लेंगे क्या?
निश्चित तौर पर जो घटना उसके लिए पूरी सरकार ने मुख्यमंत्री जी से लेकर के सभी लोगों नहीं ज्योति
क्या उसमें भी साधुवाद ले लेंगे आप लोग? जिस तरह की हिंसा देखी गई हरियाणा के इतिहास में, सुनिए सर, सुनिए सुनिए सर, आप बोल लिए हैं, बहुत बोले हैं, मेरी बात सुनिए। देश के इतिहास में, हरियाणा के इतिहास में अपनी तरह की पहली घटना रही। 40 लोगों की जानें चली गई, करीब 40 लोगों की जानें गई, हिंसा रही अपनी तरह की कि एक डेरा प्रमुख को जेल, सर एक डेरा प्रमुख को जेल में लेकर जाया जाता है।
अकेली घटना नहीं रही है। मिर्चपुर कांड हुआ है, गोहाना कांड हुआ है, कंडेला कांड हुआ है, दुलीना कांड हुआ है, गलत कह रहे हो आप, झज्जर कांड हुआ है।
सर एक डेरा प्रमुख को, डेरा प्रमुख को,
आप कैसे कह सकते हैं कि अकेली घटना है? आप किस प्रकार से बायस्ड होकर के कह सकते हैं?
सर डेरा प्रमुख को आप शब्दों पे ध्यान देंगे।
मैं आपको घटनाएं गिना रहा हूं, आप कह रहे हो कि अकेली घटना है।
रविंद्र ढुल जी, मैं डेरा प्रमुख कह रही हूं सर, किसी बाबा, कथित बाबा के नाम पर, कथित बाबा को
नहीं नहीं, आपने कहा कि इस प्रकार की पहली घटना हुई। जात
ज्योति जी,
जेल ले जाए जाने को लेकर रविंद्र ढुल जी बोले,
मैंने कहा कि लोगों की जाने गई है, सरकार ने इससे
देखिए
अपनी
पहले गोलियां चलाई
एक
तरह की पहली घटना, मैं अपनी बात
है।
जी
पर कायम हूं,
ज्योति
ज्योति ज्योति देखिए, किसी भी अपराधी को, आरोपी को न्यायिक प्रक्रिया का हिस्सा बनाने के लिए मैं केवल भारत नहीं, मुझे लगता है कि पूरी दुनिया के अंदर ये पहली घटना होगी कि किसी व्यक्ति को कोर्ट में पेश करने, करने जाया जा रहा है और 40 लोगों को वहां पे मार दिया गया।
अपनी तरह की पहली घटना। रविंद्र ढुल जी। जी, उसको मिर्चपुर कांड से कैसे ही कनेक्ट करेंगे जी?
ज्योति जी प्लीज बोलने का, ज्योति प्लीज बोलने का मौका मुझे दे
300 करोड़ रुपए की संपत्ति,
आऊंगी, आऊंगी मैं।
दीजिए प्लीज।
300 करोड़ की संपत्ति जो है, 150 करोड़ की हरियाणा में, 200 करोड़ की संपत्ति कहीं ना कहीं पंजाब के अंदर। वो जिम्मेदारी किसकी है? मैं सबसे बड़ी गंभीर समस्या जो है वो मेरे को यहाँ पर आती है।
बिल्कुल सरकार जिम्मेदार है ना, सरकार को जहां जिम्मेदारी लेनी
तो जहां तक बात घुटने
सरकार
चाहिए सरकार जिम्मेदारी ले।
के टेकने की, ज्योति, जहां तक बात घुटने टेकने की, एक लाइन और
जिम्मेदारी है।
हाँ,
आपके पास में वीडियो बिल्कुल किस प्रकार का है कि रामविलास शर्मा जी लेटे हुए हैं जमीन के ऊपर, एक आरोपी जिसके ऊपर दो दो रेप के केस, दो मर्डर के केस चल रहे हैं और 300 साधुओं को नपुंसक बनाने का केस चल रहा है, उनके पैरों में लेटे हुए साष्टांग प्रणाम कर रहे हैं।
हम्म, नपुंसक बनाए जाने का मामला जी, 50 लाख की इनामी राशि दी जाती है,
और
इससे
फिर पूछा
संविधान की ओथ
ज्यादा
जाता है, रंजीता जी जल्दी बोलिए, फिर ब्रेक में जाएंगे, जल्दी
लेने के बाद।
कॉन्स्टिट्यूशनल ओथ के बाद।
बोलिए।
ज्योति जी आप ये देखिए कि ये इस चीज में भी साधुवाद नहीं ले रहे कि इन्होंने ये डेरे का जो प्रक्रिया पूरी हुई है उसके बाद आप देखिए हनीप्रीत के चक्करों में कितनी सरकार ने अपनी किरकिरी कराई, उसके बाद विपासना को लेकर अब इनकी कितनी किरकिरी हो रही है, उसके बाद पवन हिंसा पे रोज दो लाख, पांच लाख, दस लाख, पचास लाख इनाम बढ़ाया जा रहा है।
हम्म हम्म,
तो अभी भी अपनी नाकामियों को छुपाते हुए ये सरकार बार बार, सुनो जो नहीं जो जो ज्योति जी मैंने मैं बिल्कुल मैं बिल्कुल कह रही हूँ, जो शेर मैं सुनना चाहती थी वो ये था कि डरे डरे सहमे सहमे से ये सरकार नजर आते हैं, क्या चुनावों से पहले के ये आसार नजर आते हैं?
ठीक है रंजीता जी बोलिएगा, आपके पास ही आऊंगी मैं, ब्रेक के बाद आपके पास ही आऊंगी, जल्दी पूरी कीजिए, 5 सेकंड। हम्म हम्म,
ये सरकार
क्या बात।
बिल्कुल सवाल तो है कि ये चुनाव से पहले के आसार हैं क्या?
जो है ये अभी ये अभी अभी लिखा है।
जी, तो डरे डरे से सरकार इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि बहुत सारे फैसले हैं जिनमें सरकार कभी बैकफुट पर आई, कभी बातों को मानने को लेकर शुरुआती तौर पर सरकार ने कोई इच्छा जाहिर नहीं की, कोई मंशा सरकार की नजर नहीं आई, लेकिन धरने हुए, प्रदर्शन किए गए, लामबंद लोग हुए, यूनियन सामने आई और अनशन जब किए गए तो सरकार बहुत सारे मामलों में ऐसे निकलकर सामने आई कि मांगे मान ली गई। चर्चा कर रहे हैं, कुछ खास मेहमान हमारे साथ हैं, इनसो का ताजा मामला हम चर्चा करेंगे जिसको लेकर कि छात्र संघ चुनाव की बात तो bjp ने की थी, रविंद्र ढुल जी, चुनाव से पहले वादा भी किया गया था, लेकिन जब आमरण अनशन शुरू किया जाता है उसके बाद पूरी तस्वीर साफ कर दी जाती है कि आप अनशन खत्म कीजिए। अब
बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण है, इसकी कोई आवश्यकता नहीं थी। मैं आपको बता दूं कि पंचकुला के अंदर मीटिंग हुई थी शिक्षा मंत्री के साथ में, मैं उस डेलीगेशन में शामिल था जिसमें कि एनएसयूआई के प्रतिनिधि भी थे और एबीवीपी के किसी कारण से नहीं पहुंच पाए थे, केरला में उनकी ड्यूटी लगी हुई थी।
जी। हम्म।
तो वहाँ पर जो है उन्होंने आश्वासन दिया कि हम जो है फरवरी के अंदर इसको, जनवरी फरवरी तक इसको कर देंगे, दो तीन महीने में लागू कर देंगे और अगले सेशन से शुरू हो जाएगा।
जी। हाँ।
तो उसमें इन्होंने किसी भी प्रकार की ऑफिशियल नोटिफिकेशन या ऑफिशियल कोई भी लेटर सरकार के द्वारा जारी नहीं किया गया।
जी।
यदि उस समय पर कर देते तो ऐसी नौबत आती ही नहीं, इनको कोई आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि ये सर्व एक सभी छात्र दलों का प्रतिनिधित्व था वहाँ था, तो उसमें इनसो को तो कुछ भी कहने की जरूरत ही नहीं थी।
बिल्कुल। हाँ। बिल्कुल।
तो एबीवीपी के भी लोग थे और आज भी जो है आप देखेंगे कि इनसो के धरने में जाकर के सभी छात्र संघ जाकर के समर्थन दे रहे हैं कि इसको ये कार्य करना चाहिए।
हम्म।
जब आपके पास में सुप्रीम कोर्ट की लिंगदोह कमेटी की रिपोर्ट है, 2006 के अंदर लागू हो चुकी है, सारे भारत में उसके ऊपर चुनाव हो रहे हैं, तो आप कर दीजिए शुरू, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है।
हम्म। हम्म।
और किसी भी प्रकार की हिंसा फैलने की कोई भी कोई भी वो पॉसिबिलिटी नहीं है लिंगदोह कमेटी की जिस प्रकार की रिपोर्ट है, क्योंकि आपको ये भी देखना देखना है ऐसे कैंडिडेट्स आएंगे जिनकी कम से कम पिछहत्तर प्रतिशत जो है आपकी अटेंडेंस है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
ऐसे बहुत सारे चीजें सुप्रीम कोर्ट ने वहां पे लागू कर दी है जिसमें अच्छे लोग ही नेता बन करके आगे आएंगे, तो आपको उनसे स्वागत करना चाहिए था।
ठीक है।
आपका तो खुद के मैनिफेस्टो में था, तो किसी और को क्रेडिट लेने ही क्यों देते हैं आप लोग?
हम्म। हम्म।
तो ये कमजोर है।
कृष्ण ढुल जी, किसी और को क्रेडिट क्यों लेने दिया और क्या इंतजार था?
मैं, मैं ब्रेक पे जाने से पहले भी चर्चा कर रहा था और आपने कहा था कि डरे-डरे सरकार क्यों नजर आते, तो मैं, मैं वही कह रहा था कि सरकार डरी नहीं हुई।
हम्म। हम्म।
और आज यहाँ जिस प्रकार से इनसो इस चीज का क्रेडिट लेना जा रही है और ले रही है, मैं आपको बताऊं, इससे पहले बंसीलाल जी ने छियानवे में इन चुनावों को बंद किया था, छात्र संघ के चुनाव, और इंडियन नेशनल लोकदल की उसके बाद करीब करीब साढ़े पांच साल की सरकार रही ओम प्रकाश चौटाला जी के समय में, उन्होंने नहीं किया इसको।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और दस साल तक भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की सरकार रही, उन्होंने भी नहीं किया।
सर मेरा बिल्कुल मन नहीं मैं आपको रोकूं, मेरा बिल्कुल कतई मन नहीं मैं आपको रोकूं, लेकिन जब आप लोगों ने घोषणा पत्र में वादा शामिल कर दिया सर, तो
दो हजार, दो हजार छह लिंगदोह कमेटी।
तो किया ना, हमने किया ना।
इंतजार क्यों? क्यों आमरण अनशन का इंतजार किया जाता है सर?
नहीं, आमरण, आमरण अनशन तो इन लोग, इन सो को, अच्छा सुनिए, मैंने ये कहा, कभी-कभी तो ये आरोप लगता रहता है विपक्षी दलों के माध्यम से हमारे ऊपर कि हम जो मैनिफेस्टो के वादे हैं वो पूरे नहीं कर रहे हैं।
क्यों इनसो को क्रेडिट लेने देते हैं आप लोग? क्यों क्यों घुटने तब टेके जाते हैं जब कोई विकल्प नहीं बचता? हम्म। जी।
हम बार-बार कहते हैं कि हमने एक सौ चौवन वादे जो किए थे वो हम अपने पूरे कार्यकाल में करके जाएंगे, और उनमें से एक ये भी वादा था जो आज हमने पूरा कर दिया।
हाँ। हम्म। हम्म।
और इतने बड़े-बड़े फैसले, राष्ट्रव्यापी फैसले जो हमने लिए हैं, इसीलिए हमारी पार्टी को पार्टी विद डिफरेंस के नाम से जाना जाता है।
हम्म।
चाहे वो जीएसटी है, चाहे वो नोटबंदी है, चाहे वो वन रैंक वन पेंशन है, चाहे वो स्वामीनाथन आयोग है, और चाहे अब इन, ये जो अपने छात्र संघ के चुनाव जो छियानवे से लेकर के करीब करीब बंद पड़े थे इक्कीस साल बीस साल से, उनको हमने दूर कर दिया।
रंजिता जी, ये ये कौन सा कौन सा डिफरेंस? हम्म।
देखिए ज्योति,
तीन सत्र गुजर गए, एक सत्र वो बचा है जब आप लोगों को चुनाव में भी जाना है सर। ये बिल्कुल तथ्यात्मक बात है, ये बिल्कुल
अब इसका बेनिफिट तो नहीं नहीं तो
ज्योति
ये बिल्कुल फैक्चुअल है, इसमें कोई दो राय नहीं, आप
क्या दूसरी पार्टियों को चुनाव में नहीं जाना था? क्या ये
ज्योति
कह भी नहीं सकते, बिल्कुल फैक्चुअल है ये।
दूसरी पार्टियों को राजनीति नहीं करना था?
जी, लेकिन कब फैसला लिया गया, सवाल अपने आप में यही है जो चर्चा का विषय भी है।
ज्योति भाजपा सरकार का
रंजिता जी।
ज्योति वही है कि सब कुछ लुटा के होश में आए तो क्या हुआ।
हम्म
भाजपा सरकार तब जागती है जब पानी नाक से ऊपर क्रॉस कर जाता है और सांस आना बंद हो जाता है।
हम्म
आप ये देखिए कि केवल छात्र संघ चुनाव नहीं, इसके अलावा अगर हम कर्मचारियों की बात करें, इसके अलावा हम अगर आंगनवाड़ी वर्कर्स की बात करें, इसके अलावा हम अगर गेस्ट टीचर्स की बात करें, साढ़े तीन साल से सारे वर्ग सड़कों पर बैठे हैं।
हम्म
और आप देखिए कि ऑलरेडी जितने भी हमारे डिपार्टमेंट्स हैं, पैंतालीस परसेंट ऑलरेडी कमी है एम्प्लॉयज़ की, और अगर बाकी लोग धरनों पे बैठ रहे हैं तो आज जो काम है वो राम भरोसे चल रहा है।
हम्म
इन्होंने आते ही सबसे पहला फैसला जो किया था, रिटायरमेंट एज साठ से अठवंजा।
देखिए आप, आपकी सरकार के दौरान भी रहा, धरने प्रदर्शन बेअसर ही हो गए थे, वो भी बहुत अच्छी बात नहीं लोकतंत्र में।
मैं ज्योति, मैं वही ज्योति मैं वही बता
लेकिन इंसो का इंसो जिस तरह से अनिश्चितकालीन अनशन करती है, उसके बाद ही सरकार उस वादे को पूरा क्यों करती है जो कि घोषणा पत्र में भी शामिल कर दिया गया था।
मैं यही तो आपको बता रही हूँ कि सरकार इस समय इतना ज़्यादा ज़बरदस्त डरी हुई है, इनको अपनी ज़मीन जो नीचे इनके पैरों की थी वो खिसक चुकी है, वो नज़र आ गई है।
हम्म ठीक है, हाँ।
उस डर को लेकर ये हर अपने अब ट्विस्ट लेंगे, यू टर्न लेंगे। यू टर्न तो पहले भी लेते आए हैं, अब ये हर चीज़ को धीरे धीरे मानेंगे ताकि इनकी साख बची रहे और लोगों को कहने को हो जाए कि हमने ये भी कर दिया, हमने ये भी कर दिया।
हम्म ठीक है,
पर आप देखिए कि उसका नुकसान कितना हुआ है। एक शहीद की पत्नी को मुंडन करवाना पड़ जाता है, पूरे हरियाणा क्या पूरे देश के अंदर हमारा सिर झुकता है कि वो हरियाणा के शहीद की बीवी थी जिसको मुंडन करवाना पड़ गया।
हम्म हम्म
बलात्कार की घटनाएं दिन पर दिन बढ़ती जा रही हैं।
ठीक है।
तो हम सब कुछ तब होश में आते हैं जब जो पानी है सर से ऊपर हो जाता है।
कृष्ण ढुल जी आप बताइए, जो रंजिता जी ने जो
425 सीटों वाली केंद्र सरकार, कांग्रेस की सरकार आज 45 पे है और narendermodi जी ने पूरे अब सुन जाइए बहन जी, आप कहीं हो ही नहीं, आप तस्वीर में ही नहीं हो, हरियाणा में आप दूसरा दल नहीं हो, फिर कह रहे हो हमारी सरकार है।
ढुल साहब, आप ये चीजें बोलकर आप अपनी चीजों पे निर्भर मुद्दे क्यों करते हो? कोई बात नहीं, दिल्ली के पास दिल्ली के भागों को सिक्का पहली बार फूटा था और आखिरी बार फूटा है।
आपके पास नेता प्रतिपक्ष का पद नहीं है, फिर कह रहे हो हमारी सरकार है।
काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती। मोदी जी का गुब्बारा जो एक बार चढ़ा था ना, वो फुस हो चुका है।
अरे आप जीते कौन सा हो? आप 2014 के बाद चुनाव कौन सा जीते हो?
कोई बात नहीं, राजस्थान के चुनावों ने आपको जवाब दे दिया, राजस्थान के चुनावों ने आपको जवाब दे दिया जो उपजा हुए सारे के सारे चुनाव आप हारे हो, पश्चिम बंगाल के चुनाव आप हार चुके हो,
मैंने ये कहा, अब सुन जाइए बहन जी, देखो अब आप, आपके पास क्या रहा?
ठीक है, क्या चुनाव कौन जीता कौन हारा?
सब कुछ है हमारे पास और आ भी
नहीं
क्या
जाएगा। आपको एक बार मौका मिला
रंजिता जी, कृष्ण ढुल जी,
आ जाएगा
था,
सर
ना, रुक जाइए, आया नहीं
आपको
रिक्वेस्ट है
ना।
एक बार मौका मिला था और आपने उसको गवा दिया है।
अच्छा चलिए कोई बात, मैं ये कहना चाहता हूं कि narendermodi जी ने यह कहा था कि हम केंद्र मतलब कांग्रेस मुक्त भारत देंगे, और उस प्रयास में आप सबको पता है कि 2014 के बाद से 2000 विषय क्यों नहीं है?
सर, क्या ये विषय है? दर्शकों को एक अच्छा कारण बताइए कि इस बात को सुना जाए, एक अच्छा विषय बताइए।
नहीं, विषय क्यों नहीं है? राजनीतिक विषय पे बात कर रहा हूं मैं ज्योति जी। मैंने कहा कि हमने कहा अच्छा विषय, मैंने कहा कि वन रैंक वन पेंशन दिया, जीएसटी दिया, नोटबंदी दिया, क्या नहीं किया हमने?
हम्म हाँ। हम्म
और जो चीज कहा वो चीज करके दिखाई। और इसीलिए 2014 के बाद तक सिर्फ कांग्रेस एक
जो इन्होंने जीएसटी दिया उसको लेकर अब व्यापारी भी सड़कों पे आने
नहीं,
ही जगह जीती है,
वाले हैं।
क्या विषय ये है, क्या
एक प्रदेश।
एक नया आंदोलन शुरू होने वाला है हरियाणा के अंदर।
घोषणा पत्र की तमाम चीजें मानी या नहीं मानी?
अगर अगर आप ज्योति जी, ज्योति जी देखिए, मैंने ये कहा, मैंने ये कहा, ज्योति जी, मोदी जी और केंद्र की नीतियों पर भारतीय जनता पार्टी के प्रति हिंदुस्तान के हर नागरिक की आस्था दिन प्रतिदिन बढ़ रही है और इसका जीता जागता सबूत जितने भी उपचुनाव आए हैं, चुनाव आए हैं,
सर विषय ये है कि सड़कों पर आने के बाद, अनशन किए जाने के बाद, या फिर वोट बैंक जहां कनेक्ट होता है उन्हीं चीजों को क्यों मानते हैं, और वो भी एक लंबे इंतजार के बाद। हम्म हम्म।
वो जींद की रैली में आपको मिल चुका है।
राज्यों में आए हैं, एक पंजाब को छोड़ करके, एक पंजाब को छोड़ करके आप यह बता दीजिए कि कांग्रेस जीती कहां है, वो सभी राज्य हार रही है।
जनाब, आपका ईवीएम आपका ईवीएम तंत्र अब आज आगे नहीं चलेगा, आपका ईवीएम तंत्र आगे नहीं चलेगा।
और अभी तीन तारीख को जब चुनाव के परिणाम आएंगे,
आपके जो सुप्रीम कोर्ट के जो वकील हैं
सर कांग्रेस तो सत्ता से गई ना,
हम लोग त्रिपुरा
वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने
क्या किसी ने
और
के लिए मजबूर हो
कांग्रेस की तारीफ की?
त्रिपुरा में भी हम भारतीय
जाते हैं।
ढोल साहब, क्या
इतने आपके
जनता पार्टी का
पैनल से,
जितने भी नीरव
परचम लहराएंगे।
क्या पैनल से हमने कांग्रेस की तारीफ की?
मोदी जैसे लोग हैं, इतने बड़े बड़े घोटाले करके देश छोड़ चले जाते हैं।
कांग्रेस तो जनता ने रिपोर्ट कार्ड दे दिया सर, अब आप लोगों की ज़िम्मेदारी थी इसलिए आप लोगों से सवाल हम कर रहे हैं।
तो हम लोग उसके लिए खड़े हैं।
आप अब कांग्रेस पे बात करेंगे, अब आप कांग्रेस कांग्रेस की कमियाँ रही होंगी तभी सत्ता में नहीं है।
नहीं, कांग्रेस के कांग्रेस के पर देखिए सुनिए, जब जब एक राजनीतिक पार्टी का प्रवक्ता या मेरा मित्र या मेरी बहन या मेरा भाई राजनीतिक सवाल करेगा तो उसके नाते मेरा दायित्व बनता है कि उस
जी हम्म गुरिंदरपाल सिंह जी,
मैम
राजनीतिक सवाल का जवाब मैं
जाट जाट समुदाय से भी मुकदमे वापस ले वापस
मैम
राजनीतिक तरीके से दूं।
लिए जाने की बात हो चुकी है सरकार की ओर से।
मैं उससे पहले पहले एक टिप्पणी कर दूं, क्योंकि मेरे भाई ढुल साहब ने ये कहा कि गुरिंदर पाल जी ने कहा है कि डेरा प्रेमियों पर गलत लगाया गया था राष्ट्रद्रोह का केस।
हम्म ठीक है, बताइए।
मैं क्लियर कर दूं, पहले स्पष्ट कर दूं कि गलत लगाया गया या ठीक लगाया गया इसके बारे में मैं कोई टिप्पणी नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे सामने वो फैक्ट्स नहीं है।
हाँ।
लेकिन ये फैक्ट है कि आपने लगाया था।
हम्म
मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि ये देशद्रोह के केस का सत्ता की पार्टियां जेन्युइन पॉलिटिकल एजिटेशंस के लिए भी इस्तेमाल कर सकती हैं।
हम्म हम्म
आज तो इनके खिलाफ किया है जो जस्टिफाइड है या नहीं।
तो ये पॉलिटिकल एजिटेशन तो नहीं था ना सर?
सुनिए सुनिए प्लीज, ओ प्लीज सुनिए, मेरा कंसर्न मेरा कंसर्न संविधान के एक स्टूडेंट के नाते या उसकी रक्षा करने वाली कौम के साथ जुड़ा होने के नाते
हाँ सुन रहा हूं, मैं पूछ रहा हूं आपसे।
हम्म
मेरा कंसर्न है कि जेन्युइन पॉलिटिकल या दलित गरीब गुरबे जब ये करते हैं तो उस समय इसका उपयोग किया जा सकता है, इसलिए ये।
ठीक है। हाँ, राजनीति अपनी सुविधा के अनुसार उसका प्रयोग ना करे, राजनीति अपनी सहूलियत के लिहाज से फैसले ना ले।
और जब आपने एक बार लगाया, जब हाँ जब आपने एक बार लगाया है तो आप उसको कोर्ट पे छोड़ते हैं इंस्टेड ऑफ कि हम नहीं परमिशन देते, कोई दबाव है, डरा हुआ है।
हम्म बिल्कुल। जाट जाट समुदाय पर जो मुकदमे हैं सर, उस पर भी आइए, उस पर भी आइए।
दूसरी बात मैं उस पर भी मैं टिप्पणी करता हूं, उस पर मैंने उस दिन भी करी थी।
हाँ।
दूसरी बात मैं ये कहना हूं, बार बार ये किया जा रहा है, वो जुडिशरी को अंडरमाइन करके बात की जा रही है कि हमने गिरफ्तार किया उसको।
हम्म
ओ भाई साहब, आपने जो गिरफ्तार किया, दस आदमियों ने बारी बारी कह दिया, दो दिन पहले उस डेरे पे क्या हो रहा था।
हम्म
गिरफ्तार इसलिए हुआ कि एक जज साहब ने उनको वहां बुलाया,
हाँ।
गुरिंदर जी, सर्वोच्च न्यायालय के फैसले हैं, आपको ही बता रहा हूं, आपके उसी सर्वोच्च न्यायालय के फैसले हैं जिनको राजनीतिक पार्टियों के मुखिया धता बता करके फाड़ देते हैं।
बुलाने के बाद सामने खड़ा किया। ओ सुनिए सर, सुनिए सर, सुनिए सर, जस्ट सुनिए। जब जज ने जब सर रही होंगी,
ये ऐसी भी सरकारें हैं इस केंद्र में, इस सरकारों में रही है, ऐसा नहीं हुआ कभी भी
आपकी सरकार के दौरान सुप्रीम कोर्ट के
रही होंगी सर,
हमने कर दिया तो वो कानून की पालना थी, दूसरों ने कर
वरिष्ठतम जो है वकील, वो बैठ के प्रेस
सर,
दिया तो वो फाड़ के
कॉन्फ्रेंस करने को मजबूर हो जाते
सर,
फेंक दिया फैसला।
हैं कि हमसे हमसे दबाव
सर
कमाल करते हो।
में काम करवाया जा
मेरा
अरे इनकी कांग्रेस सरकार ने
रहा है, हमसे गलत काम करवाए
एक मिनट,
सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के
जा रहे हैं। तो हम
ढोल साहब,
विरोध में एसवाईएल को मिटा दिया।
ढुल साहब ढुल साहब ढुल साहब मेरा ढुल साहब मेरा कहना ढुल साहब कृष्ण ढुल जी
कमाल करते हो भाई साहब, उस पर तो आप टिप्पणी नहीं कर रहे। हाई कोर्ट से बड़ा तो सर्वोच्च न्यायालय है।
ढोल साहब ढोल साहब, अभी वरिष्ठ अधिवक्ता भी क्या कहेंगे कि कांग्रेस के पक्ष में बोलिए, इनेलो के पक्ष में बोलिए, bjp के पक्ष में बोलिए।
एक सेकंड।
सर
मैं तो बता रहा हूँ जी,
मैं सिर्फ़ ये मैं सिर्फ़
सर उनकी बात तो सुने कम से कम, उनसे उनकी बात सुने।
मैंने
रिक्वेस्ट
मैं
तो बताया है
है सर,
सिर्फ़ मैं
आपको कि सर्वोच्च न्यायालय के भी
रिक्वेस्ट है सर, रिक्वेस्ट है,
मैं सिर्फ़
फैसले आए हैं।
रिक्वेस्ट है।
इतनी बात कहना चाहता हूँ।
ये किसी ये किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं सर, रिक्वेस्ट है, बात पूरी करने दीजिए।
सर मैं इतनी बात कहना चाहता हूँ कि यदि आपने उनको गिरफ़्तार किया तो एक जज साहब वहाँ बैठे थे, उन्होंने उनको 20 साल की उम्र कैद सुनाई और you were bound to arrest him.
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
आपने कोई देश की जनता पे या लोगों पे एहसान किया उसको गिरफ़्तार करने? This is what were your duty.
hmm
आप बने ही इसलिए हुए, इसलिए इसमें कोई क्रेडिट लेने वाली बात नहीं है सर।
ठीक बात ठीक बात।
हम्म
पहली बात यह है। दूसरा जिन्होंने कहा ना डरी डरी सी सरकार है, सरकार को मैं खुश हूँ इस बात पे कि यदि सरकारें डर के रहें, सरकारों को डर के रहना चाहिए।
हम्म हम्म।
लोग यदि खड़े हों वो अपनी मांग मनाने के लिए सड़कों पे आए और सरकार को यदि जेन्युइन मांगे तो उनको मांग लेना चाहिए।
सरकार कितना कितना समय निर्धारित करने में लेगी कि मांगे जायज़ हैं या फिर नहीं है, जायज़ हैं या फिर नहीं है, काम कितना भी प्रभावित हो जाए इस दौरान।
लेकिन वही वही मैं अगली अगले वही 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 अगली बात जो आपने पहले भी मेरे से सवाल किया था उससे, अब जैसे जाटों के मुकदमे वापस लेने की बात है, यदि इस तरह के डर से कि एक रैली करनी है हमने अपने प्रधान की और कॉन्स्टिट्यूशन या कानून उन सबको सेकेंडरी लेवल पे रख दिया जाए, जो कानून ने काम करना कह दो जी हमने करा है।
जी हाँ।
और मैं कोई कांग्रेस को चिट कांग्रेस को चिट्ठा नहीं दे रहा कि
हम्म चलिए bjp से जानेंगे ढोल साहब,
देखिए
उन्होंने भी कानून इसी तरह के बनाए,
क्या क्या रैली से पहले अगर विपक्ष
देखिए देखिए,
तो ये डर की निशानियाँ हैं।
ये कहता है, अगर विपक्ष कहता है कि bjp डर गई थी तो जवाब दीजिए।
अब गुरिंद मेरे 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 बड़े मेरे बड़े भाई गुरिंदर ने दो बातें कही, दोनों अलग अलग वे में कही।
हम्म
एक जगह तो कही सरकार को डरना चाहिए, दूसरी जगह कह दी कि भाई वहाँ अगर फैसले जाटों के फैसले जो
बिल्कुल।
हम्म
थे उनके खिलाफ कोर्ट केस थे वो वापस ले रही है तो सरकार को डरना नहीं चाहिए।
सर पार्टी का कार्यक्रम होगा तो डरेंगे क्या सर?
अब सुन जाइए ना, मैं तो शुरू से ही कह रहा हूँ कि सरकार डर नहीं रही, न्यायपालिका का पालन कर रही है।
पार्टी का कार्यक्रम होगा। हम्म हम्म जी
और बड़े भाई गुरिंदर जी को एक चीज और भी बता रहा था मैं कि बराबर में ही थोड़े दिन पहले एक और फैसला आया था सर्वोच्च न्यायालय का, पड़ोस की सरकार ने उसके ऊपर उन लोगों ने एसवाईएल का जो नहर खुदी हुई थी उसको मिटा दिया। फैसला तो वो भी सर्वोच्च न्यायालय का था ना बड़े भाई, वहाँ तो सरकार ने नहीं माना।
हम्म सर फिर रविंद्र ढुल जी कहेंगे, रविंद्र ढुल जी कहेंगे जब केंद्र सरकार को जिसमें मध्यस्थता करनी थी, निर्माण करवाना था एक साल के अंदर, उसमें bjp ने क्या किया
हमारी सरकार ने अगर उसको सिर माथे पर लिया न्यायालयपालिका के, तो आप उसको कह रहे हो कि नहीं जी डर के कर रही है, क्या बात है।
देखिए वो देखिए ऐसा है कि किसी क्रिमिनल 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 केस के अंदर एक आरोपी को पकड़ के रखे लाना पुलिस का दायित्व है।
वो पूछेंगे रविंद्र ढुल जी। फिर वोट बैंक से पार्टियाँ जी।
और पुलिस ये जो एसवाईएल का मुद्दा है टोटल एक सिविलियन चीज थी, ये कोई क्रिमिनल इशू नहीं थी, ये कोई सजा याफ्ता अपराधी नहीं था जिसे कि पुलिस उठा करके अंदर डाल रही है।
हम्म जी हम्म
एसवाईएल एक पॉलिटिकल मुद्दा रहा है, एक सिविल मुद्दा रहा है, एक सिविल मुद्दा भी रहा है और इंटर स्टेट डिस्प्यूट भी है।
इजाजत हो तो एक सवाल बीच में पूछूँगा।
तो इंटर स्टेट डिस्प्यूट के अंदर सुप्रीम कोर्ट की भी पावर्स, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का कार्य है कि संविधान की रक्षा करना, तो सुप्रीम कोर्ट को भी दोनों स्टेट्स को लेकर के चलना है।
हम्म हम्म
एक इंटर स्टेट डिस्प्यूट को एक दो साध्वियों के आरोपी जो अपराधी है जिसको 20 साल की सजा है उसको गिरफ्तारी से मिला देना, तो इससे बड़ा तो
बिल्कुल।
अच्छा, ए, ए,
हाँ, ये
मजाक कोई भी नहीं हो सकता।
ए, एक एक ज्योति जी एक प्रश्न पूछता हूं रविंद्र भाई से, छोटा भाई
ये तुलना कैसे हो? हाँ।
हाँ।
है। आज तक जितनी बार भी मेरी इंडियन नेशनल लोकदल के प्रवक्ताओं से बात हुई है, आप ये बताइए क्या ओम प्रकाश चौटाला जी को अपराध की सजा मिली हुई है?
हम्म। आपको पता है इस बात का?
नहीं, आप बताइए, आप बताइए, चैनल पर ऑन एयर है
आपको इस बात का पता है? मैं बिल्कुल स्पष्ट, बिल्कुल ऑन एयर मैं आपको कहता हूं, निश्चित रूप से सजा मिली हुई है। सजा किस चीज के ऊपर मिली है?
तो इस ये नहीं अपराधी है ना वो।
मैं नहीं, नहीं, मेरी बात को सुनिए आप, बीच में नहीं।
सर क्या विषय से भटकेंगे? विषय से भटकेंगे।
सजा मिली हुई है निश्चित रूप से, लेकिन वो सबूत बनाए किसने? वो सबूत आपके, वो एक अलग इशू थी,
ठीक है, वो वो बहुत अलग विषय है सर।
वो
ठीक
कृष्ण ढुल जी,
सर्वोच्च देखिए,
है, उसको आप बीच में मत,
ठीक है, देखिए एक बड़ा
नहीं नहीं मैं चलिए
लेकिन क्या उन्होंने
बिंदु है।
चलिए
सरेंडर नहीं किया?
कृष्ण ढुल साहब, मैं
रविंद्र ढुल जी, माफी के माफी के साथ
ये कोई बात होती है, आप दो
ज्योति जी, मैं
रोकूंगी, रोकूंगी इसलिए क्योंकि विषय बड़ा है।
अलग चीजों को बीच में मिक्स करेंगे।
ज्योति जी, ये कृष्ण ढुल जी से मैं एक छोटी सी बात कह लूं।
आऊंगी गुरिंदरपाल सिंह जी, अभी अभी मैं आपसे बात, जी जल्दी, थोड़ा जल्दी, पांच सेकंड।
कृष्ण जी से, कृष्ण जी से मैं छोटी सी बात कहता हूं।
जी जी गुरिंदर
आपने कहा कि एस वाई एल की जो फैसला आया उसको ना पलटने की कोशिश की गई, पंजाब सरकार ने डी नोटिफाई कर दिया इमीडिएटली,
जी।
जी सर, विषय, सर विषय से बहुत दूर
और उस समय पंजाब सरकार में कौन शामिल था?
वो
चले जाएंगे सर।
उसमें
बता दीजिए,
चलिए
भारतीय जनता पार्टी और
भारतीय जनता
चलिए पूरी तरह से
अकाली दल की
पार्टी
politics.
सरकार थी, आपने डी नोटिफाई कर दिया उसको।
उससे पहले कांग्रेस की थी, उससे पहले अमरिंदर जी के समय कांग्रेस की थी
फिर, फिर, फिर इसलिए
अरे सर एस वाई एल विषय है क्या?
और आज भी अमरिंदर जी की है।
सर रिक्वेस्ट है, ये विषय है क्या?
चलिए नहीं नहीं, मैं न्यायपालिका पे बात कर रहा था मैं।
सारे ही प्रवक्ता अगर इस पर बोलेंगे, पूरा ही पैनल इस पर बोलेगा। सर दो मिनट बाकी है। सर ये बता दीजिए सिर्फ कि जंतर मंतर पर जिस पहली कलम की बात हुई थी उस मांग को मानने के लिए 2019 का इंतजार किया गया था क्या कि समान काम समान वेतन पर भी अब अगर सहमति बनती है तो वो भी इस समय पर आकर, वो भी आश्वासन अभी तक।
नहीं देखो ज्योति, अच्छा ज्योति जी सुनिए, 2002 में ओम प्रकाश चौटाला जी के समय एचसीएस ऑफिसर लगे, वो ज्वाइन नहीं कर पाए।
जी
10 साल कांग्रेस की सरकार रही, हमारी सरकार ने ज्वाइन कराया।
हम्म
एचएसआईडीसी के लोग जो उस टाइम पर सीमा सुरक्षा बल का, मैं ये कह रहा हूं ज्वाइनिंग की बात कर रहा हूं, हमने करके दिखाया।
अब सवाल इनसे क्या पूछा है और जवाब क्या दे रहे हैं?
हम्म
आपके 10 साल के शासन में 2200 सिपाही वो इधर उधर घूमते रहे,
सर क्या पक्का करके दिखाया? क्या
जनाब
नहीं किया,
पहली कलम से पक्का
अब मैं लिस्ट देनी शुरू
हमने किया,
करके दिखाया? क्या सुप्रीम कोर्ट
करूंगी ना, एस
हम लोगों ने शुरू किया।
का जो फैसला था
ऑफिसर की बात बता रही हूँ आपको,
और जो गेस्ट टीचर आज
समान काम
चार बार आप
रोड पे है,
समान वेतन,
उम्र में चेंज कर चुके हैं,
जो लैब टेक्नीशियन
रंजिता जी
चार बार आप उम्र में बदलाव कर चुके हैं S C S नॉमिनेशन के अंदर।
रोड पे है, वो किसकी then है? भूपेंद्र सिंह हुड्डा की देन है। और
चलिए राजीव रंजन जी,
आपके घोटाले गिराने शुरू होंगी।
जी
राजीव रंजन जी आप बोलिए इस बात पर कि चुनाव नजदीक आ चुके हैं, क्या bjp अब डर रही है जो समान काम समान वेतन जो कि सुप्रीम कोर्ट कहता है उस पर विचार अभी किया जा रहा है कि गेस्ट टीचर्स को मिल जाए?
देखिए, इसमें सरकार कोई भी नहीं डरती है, वो bjp की भी सरकार नहीं डर रही है, कांग्रेस की सरकार भी नहीं डरती है।
हम्म ठीक है।
हमें इसे समझना पड़ेगा, जो politics ऑफ जो मैनिफेस्टो होता है उसमें उसकी जब मकड़जाल में आप फंस जाते हैं, जब आप अनरियलिस्टिक प्रोमिसेस करते हैं, तब आपके जो हाँ हाथ पांव फूलने लगते हैं, तब आप बैकफुट पे हो जाते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल। हाँ।
जब आपके कमिटमेंट्स इतने अनरियलिस्टिक हो जाते हैं और आपको पता है कि हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, और जो डिमांड से सामने जब आता है तो आपको लगने लगता है कि अब हम क्या करें, तो नेचुरली आप बैकफुट पे जाएंगे, आप कोई बहाना ढूंढेंगे, लिटिगेशन से ढूंढेंगे, इसलिए ये, ये नहीं हो पाता है और कोई भी सरकार नहीं कर सकती है।
हम्म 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 चलिए समय नहीं है रंजिता जी, आखिरी कमेंट दीजिए बहुत जल्दी। रंजिता जी आखिरी कमेंट बहुत जल्दी।
ज्योति जी, मैं ये कहना चाहती हूँ, जो ये सरकार है, प्रॉब्लम तो ये है कि अनुभवहीनता से शुरू हुई थी, इंजन में बैठ तो गए पर स्टार्ट करना भूल गए, और आज हालात ये हो गए हैं कि सिर मुंडाते ही ओनले पड़ने जो इनके पास पहले पढ़ने थे वो अब इतने पढ़ चुके हैं कि अब सरकार अपने बचाव को लेकर, चाहे वो आंगनवाड़ी का केस है, चाहे वो गेस्ट टीचर्स का केस है, चाहे वो कर्मचारियों का है, तो धीरे धीरे, चाहे रोडवेज के कर्मचारियों की बात है, तो धीरे धीरे ट्विस्ट लेकर थोड़ा लिपे पोती और मरहम लगाने की कोशिश कर रही है।
हम्म हम्म। ठीक है। हाँ, बाकी कर्मचारी रोडवेज जी हम्म। ठीक है, चले शुक्रिया, शुक्रिया सभी का इस चर्चा में बने रहने के लिए।
पर जितने जख्म बढ़ चुके हैं ये मरहम किसी काम का नहीं रहेगा।
तो चर्चा ये कि क्या सरकार डरी हुई है, जिस तरह की मांगे की जा रही थी, सड़कों पर लोग आ गए थे एक लंबे इंतजार के बाद, और साथ ही सिरसा के मामले का भी जिक्र किया, पंचकुला हिंसा का भी जिक्र किया, जाट समुदाय के जो मुकदमे वापस लिए गए थे वो उसी समय क्यों जब अमित शाह की रैली होनी थी, उन तमाम बिंदुओं को लेकर चर्चा की जिनको लेकर जनता जनार्दन के जहन में ही आता है क्या सरकार डर गई है। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।